प्रियांका चोपड़ा और निक जोनस की शाधी को 6 महने हो चुके हैं इन 6 महनों में प्रियांका और निक से जुड़ी कई खबरे आई यहां तक कि इन दोनों की शाधी पर भी सवाल खड़े हुए लेकिन सभी बातों को अफवाह साबित करते हुए यह कपल मस्त लाइफ एंजोई कर रहा है इस बीच निक जोनस ने प्रियांका चोपड़ा की फ्यूचर प्लानिंग को लेकर ऐसी बात बताई है जिससे जान कर फैंस का दिल तूट सकता है निक जोनस ने हाली में इस बात का खुलासा एक इंटर्व्यू के दौरान किया निक ने कहा कि अभी भी फार्म लाइफ के प्रती आकर शक हूँ इस तरह के लाइफ के लिए स्टार डम को भी छोड़ सकते हैं प्रियांका से शादी करने के बाद भी खेती किस्तानी का विचार नहीं चोड़ा है शादी के बाद मैंने जब इस विशे पर प्रियांका से बात की तब उनको भी आईजिया बेहत पसंद आया प्रियांका के बारे में बात करती हुए निक ने कहा कि खेती की तरफ बढ़ने के बाद ना कीवल मेरी बलकी प्रियांका चोपडा की लाइफ में बहुत बड़ा बदलाव आएगा प्रियांका के लिए यह आसान नहीं होगा ऐसा करने के बाद उनके जीवन में कई बदलाव आएंगे प्रियांका एक सफल स्टार है और लोग उन्हें बहुत पसंद करते हैं मैं बहुत खुश किसमत हूँ कि जीवन साथी के तौर पर मुझे प्रियांका चोपडा मिली। प्रियांका चोपडा और निक जोनस ने एक और दो दिसंबर को जोदपूर में हिंदू और क्रिष्टिन रीति से शादी की थी। इन दोनों की शादिस वज़ा से भी चर्चा में रही क्योंकि दोनों की बीच उम्र का फासला ज्यादा है। भी परवाह नहीं करता और सभी लोग उसे पसंद करने लगते हैं। उम्र मेरे लिए एक नंबर की तरहा है। मेरे लिए सबसे ज्यादा एहम है कि दो लोग एक दूसरे को बहुत ज्यादा प्यार करते हूं और दोनों अपनी खुशी से शादी करें।